नमस्कार साथियों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल MNP Knowledge School में साथियो package plan के श्रिंखला में आज मैं बताने जा रहा हूँ आपको एक ऐसा pension package plan जिसमें आपको पैसा एक बार देना है वो पैसा आपको pension जब start होगा उस समय 20% add होकर वापस मिल जाएगा साथ ही आपको एक lifetime की income की guarantee हो जाएगी और साथ ही साथ एक अच्छा करीब 20 लाख रुपए का pension fund भी आपके लिए रहेगा और इस package plan का नाम है शान्ती उमंग आनन package plan आप मेंसे कई लोगों ने comment के माध्यम से, mail के माध्यम से मुझे package plan और बनाने की request की थी उसी के मद्दे नजर आज फिर से आपके सामने एक पहुत ही शान्दार package plan आ चुका है बिना समय गवाए मैं ये वीडियो शुरू करता हूँ आप इस वीडियो को पूरा देखें और मेरा आसवाशन है आपको कि अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हैं तो आपको एक एक चीज समझ में आ जाएगी साथियों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल MNP Knowledge School को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर कर ले और बगल के बेल आइकन को क्लिक करके अपने future की planning करनी है लेकिन सही बात तो यह है कि आपको पैसा कहां लगाना चाहिए उसकी जानकारी आपको सही तरीके से देने वाला कोई नहीं है अच्छा आपको return की चाहत है पर उस return में guarantee नहीं है अच्छा pension पाने का मौका है लेकिन आप लगातार premium नहीं देना चाहते है आपको लगता है कि मैं इतने लंबे समय तक premium कैसे दे पाऊंगा कहीं pension तो आपको हर साल मिल रहा है लेकिन कोई fund नहीं बन रहा है यानि कि आप हर साल pension तो पा रहे हैं लेकिन एक fund एक बड़ा amount एक रकम आप ही कठा नहीं कर पा रहा है pension तो आपको मिल रहा है लेकिन एक बड़ा fund अगर 15-20 लाग रुपए को कि आपको अचानक अगर जरुद पड़ती है तो फिर आप कहां से लाएंगे कुछ अनुनी हो जाती है तो घरवालों को अच्छी financial help वित्तिय सहायता भी नहीं मिल पाती अक्सर pension plan में आज एक ऐसा package plan आपके सामने है जो इन सारी समस्याओं का हल है आईए देखते है solution क्या है, समाधान क्या है साथियों, 40 साल आपकी अगर उमर है और 10 लाग रुपए आप लेकठा किया है आपके पास है और मुझे 60 साल की उमर से pension स्टार्ट हो जाए तो ये योजना आपके लिए है ये 20 साल का वेक्ति भी कर सकता है 25 का भी कर सकता है 30 का भी कर सकता है 40 का भी कर सकता है और इवन 50 साल का वेक्ति भी ये plan ले सकता है लेकिन मैंने 40 साल इसलिए बोला इसलिए चुना क्योंकि एक ऐसा एज होता है कि जिसमें आप कुछ पैसा उस समय तक अपने जीवन में कठा कर चुके होते हैं तो इसलिए आप 40 साल की उमर तक में 10 लाग रुपए कठा करिए इसके बाद एक ऐसा शांदार प्लान आपको मैं बता रहा हूँ कि आपके जीवन भर की आमदनी की पैंशन की बीमे की समस्या खतम हो जाएगी जब आप 60 साल के होंगे तो आपको एक लाख पाँच हजार रुपए पैंशन हर वर्स मिलेगा पहली चीज यानि आपने एक बार में 10 लाख रुपए दिया बीस साल के बाद आप 60 साल के होंगे और एक लाख पाँच हजार रुपए पैंशन आपको हर साल मिलेगा जब तक आपकी जिन्दगी रहेगी जो 10 लाख रुपए आपने जमा किया था उसमें 20% एड़ करके करीब 12 लाख रुपए आपको वापस भी दे देंगे कब दे देंगे 20 साल के बाद और इसके अलावा 20 लाख रुपए का एक पैंशन फंड भी आपके लिए सुरक्षित रहेगा जो आप इस पैसे को या तो 20 साल के बाद ले लीजिए या तो एक लाख पांच हजार रुपए पैंशन हर साल लेते रहिए और 20 लाख का फंड भी कि आपका हर साल बढ़ता रहेगा समझ गया नहीं समझें आगे समझ जाएंगे एक एक्जामपल देखते हैं आपकी उमर 40 साल है प्रीमियम आपने जमा किया 10,76,845 रुपए एक बार में अगर 30% आप टैक्स बचाते हैं तो करीब 45,000 रुपए मोटा मोटा हमने माना कि हमन आपको एमाउंट सिर्फ देना है इसके अलावा आपको अपने जीवन में कभी एक भी रुपए नहीं जमा करना होगा अब क्या होगा at the age of 60 यानि कि 60 साल की age पे पहले तो आपका 1,5,000 रुपए पर ये पेंशन शुरू हो जाएगा जीवन भर के लिए 12,000 रुपए आपक 26,000 रुपए दिये थे 20 साल के बाद आपको वापस हो गया नॉर्मल पेंशन प्लान में पेंशन स्टार्ट होता है पैसा वापस नहीं होता है यहां आपका पैसे में 20% एड़ करके आपको वापस मिल गया साथी साथ 20,000 रुपए का पेंशन फंड बना जो लगभग लगग एक लाख रुपए हर साल बढ़ता रहेगा यानि 20 साल के बाद जब आपको एक लाख 5,000 रुपए पेंशन मिलना शुरू हो गया है साथी साथ आपको 12,000 रुपए वापस मिल चुका है उसके अलावा 20,000 रुपए का एक और फंड है जो आप निकाल सकते हैं अगर आपको पेंशन नहीं चाहिए लेकिन अगर आपको पेंशन चाहिए तो एक लाख 5,000 रुपए परियर लीजिए 20 लाख रुपए का फंड है जो एक लाख रुपए के हिसाब से हर साल बढ़ता भी रहेगा जिस दिन आप ये 10 लाख रुपए जमा करेंगे उस दिन से ही 22 लाख का बीमा आपका चलता रहेगा और वो 20 साल तक 33 लाख रुपए तक पहुँच चुका होगा 33 लाख रुपीज वो पहुच चुका होगा यानि अगर इस 20 साल के अंदर कुछ हो जाता है तो घरवालों को 33 लाख रुपए तक का सहायता भी मिल जाएगा यानि कि 1 लाख 5,000 की ग आपका 1 लाख रुपए बढ़ता रहेगा जैसे समय गुजरेगा प्लस कुछ होने पर घरवालों को 22 लाख से लेके 33 लाख के बीच का वित्तिय सहायता वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको वादा किया था कि एक ऐसा पैकेज प्लान मैं आपको बताऊंगा जिसमें प भी जानने की आवशक्ता है कि जो पेंशन फंड जो आपका 20 साल के बाद करीब 20 लाख रुपए बनेगा वो उसके बाद किस तरीके से बढ़ेगा जैसा मैंने बताया था कि एक लाख रुपए एक प्रॉक्सिमेट उसको हर साल बढ़ना है तो देखिए पहली चीज तो यह इस पर अमाउंट था जो आपका मूल धन था आपको वापस मिल गया फिर क्या हुआ अब जो फंड बना है वो किस तरीके से आपका बढ़ जाएगा वो देखते हैं 60 की उमर में फंड है 20 लाख का बीमा है 27 लाख का 65 की उमर में फंड है 23 लेक्स का और बीमा है 30 लाख का 70 की उमर में फंड है 28 लाख का इंसुरेंस कवर है 35 लाख का इन सब का मतलब यह हुआ कि जैसे माल लीजे 70 की एज में आप कहते हैं कि आप मुझे पेंशन नहीं चाहिए मुझे 1 लाख 5 जार रुपे परियर नहीं चाहिए मुझे अपना फंड निकालना है तो आप 28 लाख सीधे निकाल लीजिए आपका पेंशन वहां बंद हो जाएगा आप पेंशन ले रहे हैं और अगर कुछ आपको हो जाता है आप पैसा नहीं निकालते हैं तो 70 की एज में नॉमिनी को 35 लाख रुपीज मिलेगी मैंने शुरुवात में कहा था कि फंड भी बना कुछ हो जान इन पें घरबालों को financial help भी मिला ऐसा करते करते 75 की एज में जो fund है वो 36 लाक्स का है इंस्रेंस कवरेज 43 लाक्स का है असी की एज में फंड जो 42 लाक्स का है और इंस्रेंस कवरेज 49 लाख का है यानि कि अगर 80 की एज में भी कुछ हो जाता है तब तक आप 1,5,000 रुपाई परियर ले रहे हैं और उस दौरान कुछ अगर आपको हो गया तो आपके नॉमनी को 49 लाक रुपए मिलेगा धिहान देने वाली बात किया है कि जो LIC को आपने शुरुवात में दिया था 40 की एज में 10 लाक सम्थिंग रुपए वो LIC ने आपको 20% एड करके वापस 20 साल के बा रुपए गा और नहीं निकालते हैं कुछ हो जाता है तो नॉमनी को 52 लाक रुपए हर एज पर जानना जरूरी है आप मेंसे बहुत से लोग ये कहेंगे कि 90 तक कौन जीएगा लेकिन अगर जी गया तो ये benefit मिलना है और ये सभी कुछ non-taxable है यानि कि आपको एक भी दिया 10,76,000 रुपए और जो टोटल बेनफिट हमको इस प्लान में मिल रहा है वो एक करोड 19 लाक रुपए का इस प्लान का थंबनेल कहता है कि एक करोड से उपर का पेंशन तो आगर आप जोडेंगे अगर 60 साल से आपका पेंशन स्टार्ट होता है फंड जो refund of premium है जो पे देंगे वो भी तब जब आपका प्रिंस्पल अमाउंट आपको 20 साल के बाद 20% एड होकर वापस भी मिल गया साथियों आपका आगला सवाल ये होगा कि कौन कौन से प्लान है ये तीन प्लान का कॉम्बिनेशन है जीवन शांती जीवन आनन जीवन उमंग ये तुना ध्या जब तक वो जिंदा है जीवन आनन देंगे 5 लाग का 20 साल के लिए जिसका यह ली प्रिमियम 32 जार आएगा जीवन उमंग 5 लाग का देंगे जिसका यहरली प्रिमियम अठीस जार आएगा इन दोनों का प्रिमियम मिला के आपका 60,000 है आप जीवन शांती के pension से जो 65,200 है उ कि वो pension आपको मिल रहा है जीवन आनन्द और जीवन उमंग के एवज में तो आप यहाँ देखेंगे कि 65,200 में से 60,000 रुपए आपने माइनस कर दिया क्योंकि वो premium चला गया जीवन आनन्द और जीवन उमंग का next year से तब भी 5,200 रुपए पर year आप बचाएंगे amount बहुत छोटा है वो 20 साल में करीव एक लाख रुपए आपका इकठा और हो जाएगा इन सब चीजों के अलावा बताना जरूरी है क्योंकि ये भी इस package plan का हिस्सा है तो साथियों अगर मैं बहुत क्लीर बता दूँ कि ये combination है तीन plans का बार बार आप पूछते हैं कि plan कौन कौन से हैं मैं दुबारा बता देता हूँ कि जीवन शान्ती आपको 10 लाग का देना है जीवन आनन्द आपको 20 साल के लिए 5 लाग का देना है ये package plan है इसमें ये होग कि 10 लाग 76,000 रुपए आप जमा करेंगे पहले साल और सेकेंड ये से जीवन शान्ती के pension से आपका जीवन आनन्द और जीवन उमंग का premium चला जाएगा उसके अलावा 5,200 रुपए बच जाएगा 20 साल के बाद आपको 12 लाग रुपए वापस मिल जाएगा त्योंकि जीवन आनन्द मैचियोर हो चुकी होगी एक लाग 5,000 रुपए आपको pension बन जाएगा कैसे बन जाएगा 65,200 रुपए जीवन शान्ती का और करीब करीब आपका 40,000 42,000 रुपए आपका जीवन उमंग का इस सारा मिलाएंगे तो आपका एक लाग 5,000 रुपए और जो 20 लाग जो fund इसके अलावा बनेगा वो जीवन उमंग और जीवन आनन्द का और साथ ही साथ आपका जीवन शान्ती तीनों का एक surrender value होगा तो वो fund आपका बन जाएगा इसके अलावा कोई confusion अगर हो तो आप जरूर comment section पूछिए और मैं उमीद करता हूँ कि आपको ये plan अच्छा लगा ह होगा अगर आपको कोई भी confusion है तो आप मुझसे बार बार पूछ सकते हैं अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरू सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक भी कर लीजिएगा ज्यादर ज्यादर लोगों से शेयर करिये और have a nice day, keep smiling, जै हिंद!